हे एवरीवान वेल्कम बैक तू माई यूट्यूब चानल टावल विदियशे आज की वीडियो में हम बात करेंगे हिमाचल प्रदेश के एक पॉबुलर गी इस्टेशन कसौली की जो सी लेवल से एटीन हंडेड मीटर की हाइड पर है कसौली इस तब बेस्ट प्लेस तो विजिट फर रिलाक्सेशन और रिफ्रेश यूर्सेल्फ प्रॉम बिजी लाइफ अगर आप भी दो से तीन दिन का ट्रिप प्लान कर रहे हैं और कसौली इस तब परफेक्ट वीकेंड डेस्टिनेशन फर यू हम इस वीडियो में चानेंगे हाव टू रीच कसौली, प्लेस तो विजिट इन कसौली और बेस्ट टाइम तो विजिट कसौली तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप आने वाले समय में और भी इंड्रस्टिंग वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले सबसे पहले बात करते हैं कि आप कसौली कैसे पहुँच सकते हैं अगर आप डेली या किसी दूसरी सिटी से आ रहे हैं तो आपको सबसे पहले चंडिगड आना होगा और यहां का नियरेस्ट एयरपोर्ट है चंडिगड एयरपोर्ट कसौली चंडिगड से अप्रॉक 55 किलोमेटर के डिस्टेंस पे है अगर आप बाइ रोट कसौली जाएंगे तो आपको मिनिमम दो घंटे लगेंगे और अगर आप बाइ ट्रेन कसौली जा रहे हैं तो आपको सबसे पहले कालका रेलवेश टेशन जाना होगा जो की चंडिगड से 28 किलोमेटर के डिस्टेंस पे है और यह यहां का सबसे नियरेस्ट रेलवेश टेशन है यहां से आप तोई ट्रेन से कसौली जा सकते हैं जिसकी बुकिंग आपको पहले से ही करने होगी अब बात करते हैं कि आप कसौली में कौन-कौन सी जगा विजिट कर सकते हैं क्राइस्ट चल्च क्राइस्ट चल्च कसौली का वन थे मोस्त विजिट ट्लेस है जो की बस तांड के जिस्ट अपोजिट में है इट वोस्वांड़ बाइब बृतिच फामिली इस 1853 यह वाय थिस तूर टूरिस्ट अट्रेक्शन इन कसौली और यह फिर्मस है यहां की हैरिटेज बिल्डिंग और हिस्टोरिकल लेंडमार्क के लिए तो अगर आप भी कसौली का ट्रिप प्लान कर रहे हैं तो आप सबसे पहले यहां विजिट कर सकते हैं मौल रोड मौल रोड इस पन अफ बेस्ट शौपिंग अट्रेक्शन इन कसौली इस डिवाइड इंटो लोवर मौल रोड और अपर मौल रोड यहां आपको बहुत सारी शौप्स रेस्टों कैफे और फूट कॉर्नर मिलेंगे जहां से आप जी भर के शौपिंग कर सकते हैं और डिलीशियस पूट इन्जॉय कर सकते हैं अगर आप भी एक फूड़ी है तो इस ता आइडल प्लेस पर यहां का बन समोसा सबसे जादा फेमस है तो आप जब भी यहां जाएं डोंट फगेट टॉट ट्राइड इस वान मॉल रोट के नजडी हेरिटेज मार्केट भी है जो कसॉली की सबसे ओल्ड मार्केट है अगर आप चाहें तो वहां भी शौपिंग के लिए जा सकते हैं Sunset Point Sunset Point is one of the best view point to visit in कसॉली यह पॉइंट कसॉली बस स्टाइड से 1.5 किलोमीटर के डिस्टरेंस पे है जहां आप वॉक करके जा सकते हैं क्योंकि यहां आपको वीकल अलाव नहीं है Evening में पांच बजी की साइड आप यहां जाने का प्लान कर सकते हैं क्योंकि यह best time है to enjoy the beautiful sunset There is a famous board I love कसॉली, you can take the pictures there and enjoy the views Gilbert Trail Gilbert Trail 1.5 किलोमीटर लंबी एक नेचर वॉक है जहां आप चारो तरफ नेचर को enjoy कर सकते हैं यह कसॉली का one of the best peaceful place है जो famous है अपनी नाचरल प्यूटी के वज़ा से अगर आप भी एक नेचर लवर हैं then you merge with it this place This is the perfect way to explore nature and beautiful view यहां रस्ते काफी पतले और sleepy हैं तो आप यहां बारिश के मौसम में जाना avoid करें तो अगर आप भी कसॉली जाने का प्लान कर रहे हैं तो इसको अपनी bucket list में जरूर डालें Sunrise Point Sunrise Point bus stop से 2 km के distance पे हैं और इसे हवा घर के नाम से भी जाना जाता था आप यहां morning में जल्दी जा सकते हैं और beautiful sunrise को enjoy कर सकते हैं एक दिन की शुरुआत करने के लिए इस अपरफेक्ट तोरिस्ट अट्राक्शन इन कसॉली प्लेस प्लेस पर फोटोग्रोफी लवर्स यू कन सेट और इंजॉय दा प्री टेकिंग व्यूज ऑफ अफ तर संडाइज monkey point कसॉली का सबसे highest point है monkey point जो sunrise point से 2 km के distance पे है और ये air force के अंदर बना है जहां आपको mobile या कोई भी electronic device ले जाना allow नहीं है कहा जाता है जब Lord हनुमान हिमालिया से संजीवनी बूटी लेके जा रहे थे तो उनका एक पैर यहां पे टच हो गया था इसलिए यहां की हील का शेप उनके पैर का है और यहां टॉप हील पे Lord हनुमान का temple भी है और ये जगा Indian air force हैंडल करती है Monkey Point से आपको पूरे चंडिगर के खुबसूरत नजारे भी देखने को मिलेंगे जिने आप enjoy कर सकते हैं ये थे कसौली के कुछ best sightseeing place जिने आप दो दिन में easily visit कर सकते हैं और यहां आपको बहुत सारे budget friendly hotels और resorts मिल जाएंगे with beautiful views जिनकी booking आप advance में भी कर सकते हैं या यहां पे आपके भी आप hotel ले सकते हैं अगर आप कसौली जाने का plan कर रहे हैं तो आप यहां कभी दी जा सकते हैं क्योंकि यहां का weather हमेशा ठंडा रहता है बट monsoon is the best season to visit कसौली तो आप मार्च से जुलाई के बीच में यहां जा सकते हैं और यहां का weather enjoy कर सकते हैं और अगर आप winters का plan करें तो आपको यहां December और January में snow मिलेगी कसौली में snow enjoy करने का यह सबसे best time है कसौली एक small town hill station है इसलिए जाड़ा crowd ना होने के वज़े से आप यहां adventure और nature को अच्छे से explore कर सकते हैं If you are looking for a blissful holiday then this destination is perfect for you I hope आपको यह video informative लगा होगा अगर video पसंद आया हो तो please video को like करना, share करना और channel को subscribe करना मिलते हैं आपसे जल्द ही एक नई वीडियो में एक नई destination के साथ तब तक के लिए, thank you so much for watching, bye bye